स्टूडेंट जो यहाँ पे एसिड में लगा था, जैसे कि NaOH का जब हम एक्वस सॉल्यूशन बनाते हैं, सॉलिड होता है, जब उसको वाटर में डिसॉल्व करते हैं तो उसके सारे मॉलिक्यूल्स आयोनाइज हो जाते हैं और इस तरह से हमें हाइड्रोक्साइड आयन देते हैं स्टूडेंट्स, ठीक है। लेकिन जैसे MgOH whole two है, ठीक है, MgOH whole two, इसको जब वाटर में डिसॉल्व किया जाता है तो इस तरह से आयोनाइजेशन होता है, लेकिन सारे मॉलिक्यूल्स जो हैं इसके वो आयोनाइज नहीं हो पाते हैं स्टूडेंट्स, ठीक है। तो स्टूडेंट्स एक चीज और आप यहां पे देख सकते हो, वीक वाले केस में ये एरो इस तरीके से बनाया जाता है, मतलब दो एरो बनाए जाते हैं, एक आगे एक पीछे, एक आगे एक पीछे। तो इस टाइप का एरो ये सजेस्ट करता है कि ये जो है ये पूरी तरह से इन दोनों चीजों में आयोनाइज नहीं हो रहा है, ये जो है ये पूरी तरीके से इन दोनों में आयोनाइज नहीं हो रहा है। जबकि यहां पे एक ही एरो बनाते हैं, ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि ये पूरा का पूरा आयोनाइज हो जाता है, ये पूरा का पूरा आयोनाइज हो जाता है स्टूडेंट्स, ठीक है। तो स्ट्रॉन्ग और वीक एसिड्स या बेसिस किसको बोलते हैं आप समझ गए होंगे स्टूडेंट्स, वेरी सिंपल। एसिड होने का मतलब था कि हाइड्रोजन आयन बनाना, ठीक है। अगर सारे मॉलिक्यूल्स हाइड्रोजन आयन बना रहे हैं तो स्ट्रॉन्ग एसिड हो गया, और सारे नहीं बना पा रहे हैं तो वीक एसिड हो गया। वैसे ही बेस के लिए भी। इन बातों को स्टूडेंट्स हम लिख भी सकते हैं, देखो यहां पे लिखा हुआ भी है, एक दो लाइन में पढ़ देता हूं। Strong acids ionize fully in water to produce large number of hydrogen ions, ठीक है स्टूडेंट्स, हमने देखा है। Weak acids ionize partially in water to produce small number of hydrogen ions. वैसे स्ट्रॉन्ग बेसेस और वीक बेसेस के लिए वही बात लिखी है जो हमने पढ़ी थी students, you can go through them. Okay students, one more very important thing, that is concentrated and dilute. Students अगर आप केमिस्ट्री लैब में जाओगे तो ये जो दो टर्म्स हैं वो आपको बहुत सारे कंपाउंड्स पे लिखे हुए मिलेंगे। जैसे आप देखो ये इस तरह की बॉटल आपको मिलेगी केमिस्ट्री लैब में, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, तो इसमें हाइड्रोक्लोरिक एसिड रखा हुआ है HCl और सामने भी लिखा हुआ है CON, CON मतलब कंसंट्रेटेड। ये एक और बॉटल है लैबोरेटरी में, उसमें भी हाइड्रोक्लोरिक एसिड है स्टूडेंट्स HCl, लेकिन यहां पे लिखा हुआ है DIL, this represents dilute. तो स्टूडेंट्स ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड है लेकिन कंसंट्रेटेड, और ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड है लेकिन डाइल्यूट। तो क्या मतलब है स्टूडेंट्स ये कंसंट्रेटेड और डाइल्यूट होने का? बहुत सिंपल सा मीनिंग है स्टूडेंट्स। ये जो HCl है हमने देखा था, हमने इसको वाटर में डिसॉल्व किया था, ठीक है स्टूडेंट्स। अगर हम इसको लेस वाटर में डिसॉल्व करते हैं, ठीक है, वाटर बहुत कम होता है, लेस वाटर, ठीक है, तो ये जो सोल्यूशन बनेगा स्टूडेंट्स ये कंसंट्रेटेड कहलाएगा, concentrated solution, concentrated solution of HCl, ठीक है। लेकिन स्टूडेंट्स अगर HCl को हम बहुत सारे वाटर में डिसॉल्व करते हैं, वाटर बहुत ज्यादा है, उसमें थोड़ा सा HCl डाला गया है, ठीक है, तो उसको बोलेंगे dilute, dilute solution of hydrochloric acid. Students नाम से ही क्लियर है, concentrated, concentrated solution of hydrochloric acid मतलब उसमें बहुत कम वाटर है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड बहुत ज्यादा है। Dilute solution of hydrochloric acid मतलब उसमें बहुत वाटर है स्टूडेंट्स और हाइड्रोक्लोरिक एसिड थोड़ा सा ही है स्टूडेंट्स, ठीक है। वैसे हम किसी भी एसिड की बात करें तो उसका कंसंट्रेटेड या डाइल्यूट सॉल्यूशन हो सकता है, जैसे कि अगर आपके पास ऐसा लिखा हुआ है H2SO4 concentrated और एक जगह पे लिखा हुआ है H2SO4 dilute, ठीक है स्टूडेंट्स, तो आप समझ जाएँगे कि ये कंसंट्रेटेड का मतलब है इसमें बहुत कम वाटर मिलाया गया है और डाइल्यूट का मतलब है कि बहुत ज्यादा वाटर मिलाया गया है स्टूडेंट्स। और हम जितना ज्यादा वाटर मिलाएँगे हम बोलेंगे उतना ज्यादा डाइल्यूट होता जा रहा है ये एसिड, ठीक है। वैसी बात है स्टूडेंट्स हम बेसिस के लिए भी कर सकते हैं, जैसे NaOH, ठीक है। अगर NaOH कॉन्सेंट्रेटेड है और NaOH जो है वो डाइल्यूट है, बेस है, तो कंसंट्रेटेड है इसका मतलब बहुत कम वाटर में बहुत ज्यादा NaOH को डिसॉल्व किया गया है। डाइल्यूट का मतलब है कि वाटर बहुत ज्यादा है, जितना डाइल्यूट सॉल्यूशन है मतलब वाटर उतना ज्यादा है। ओके, तो आप समझ गए कि कंसंट्रेटेड और डाइल्यूट का क्या मतलब है। जैसे स्टूडेंट्स एक और एग्जांपल देखते हैं, CH3COOH, ठीक है, सी, ये कंसंट्रेटेड भी हो सकता है और डाइल्यूट भी हो सकता है, ठीक है। Concentrated acetic acid, this is acetic acid, acetic acid, तो कंसंट्रेटेड एसिटिक एसिड मतलब इसको बहुत कम वाटर में डिसॉल्व किया गया है, डाइल्यूट एसिटिक एसिड मतलब उसको बहुत ज्यादा वाटर में डिसॉल्व किया गया है, ठीक है। देखो स्टूडेंट्स, कई बार लोग जो है, लास्ट स्लाइड पे हम जाते हैं, स्ट्रॉन्ग एंड वीक को कंफ्यूज कर जाते हैं डाइल्यूट और कंसंट्रेटेड से। आपको कंफ्यूज नहीं होना स्टूडेंट्स। स्ट्रॉन्ग एसिड का मतलब क्या है स्टूडेंट्स, कि उसको जितना भी डिसॉल्व करेंगे वाटर में सारा का सारा आयोनाइज हो जाएगा, ठीक है। वीक एसिड का मतलब क्या था, सारा का सारा आयोनाइज नहीं होगा वाटर में, ठीक है। कितना वाटर है ये नहीं बोला जा रहा है, प्लीज नोट। स्ट्रॉन्ग और वीक एसिड की जब हम बात कर रहे हैं तो कितने वाटर में मिला रहे हैं उससे कोई मतलब नहीं है। जितने भी वाटर में HCl को मिलाएँगे सारा का सारा HCl जो है वो आयोनाइज हो जाएगा। जितने भी वाटर में एसिटिक एसिड को मिलाएँगे सारा का सारा एसिटिक एसिड डिसॉल्व नहीं होगा, ठीक है। समझ रहे हो मेरी बात। और कंसेंट्रेटेड डाइल्यूट का मतलब क्या है कि जैसे ये एसिटिक एसिड है कंसेंट्रेटेड, सल्फ्यूरिक एसिड है कंसेंट्रेटेड, मतलब इनको कम वाटर में मिलाया गया है। एसिटिक एसिड है डाइल्यूट, सल्फ्यूरिक एसिड है डाइल्यूट, मतलब उनको ज्यादा वाटर में मिलाया गया है, ठीक है। Now students, diluting acids and bases, तो एसिड्स और बेसेस को डाइल्यूट करने के लिए उसमें वाटर डालते हैं। अब उससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम यहां पर देखेंगे स्टूडेंट्स। तो जैसे स्टूडेंट्स आप सोचें कि एक बीकर है हमारे पास और उस बीकर में हमारे पास कुछ कॉन्सेंट्रेटेड एसिड है, ठीक है। मान लो हमारे पास कंसेंट्रेटेड HNO3 है, ओके स्टूडेंट्स, कोई भी एसिड हो सकता था, कंसेंट्रेटेड HNO3 ले लिया हमने। अब ये जो कंसेंट्रेटेड HNO3 है उसमें जो HNO3 के मॉलिक्यूल्स होंगे स्टूडेंट्स, उनका क्या हाल होगा, वो तो आयोनाइज हो गए होंगे, उन्होंने हाइड्रोजन आयन और ये नाइट्रेट आयन बनाया होगा स्टूडेंट्स। और ये जो हाइड्रोजन आयन है स्टूडेंट्स उसका क्या होगा, वो वाटर के साथ कंबाइन करके हाइड्रोनियम आयन बना चुका होगा, सही है स्टूडेंट्स, ठीक है। अब देखो स्टूडेंट्स, सपोज करो ये जो सोल्यूशन है कंसेंट्रेटेड सोल्यूशन है, उसमें X number of hydronium ion है, ओके नो प्रॉब्लम। अब हमने क्या किया कि इसमें कुछ वाटर डाला, वाटर हमने इसलिए डाला ताकि ये डाइल्यूट हो सके। तो अब देखो स्टूडेंट्स हमारे पास क्या सिचुएशन होगी, अब हमारे पास सॉल्यूशन का अमाउंट बहुत ज्यादा हो गया होगा, ठीक है, क्योंकि हमने वाटर डाल दिया तो सॉल्यूशन का वॉल्यूम जो है वो ज्यादा हो जाएगा।
और क्योंकि ये वाटर ज्यादा है इसमें तो this will become dilute HNO3। अब स्टूडेंट्स आप मुझे यहां पे ये बताओ कि पहले अगर हाइड्रोनियम आयंस एक्स नंबर के थे तो क्या हाइड्रोनियम आयंस का नंबर अब बढ़ जाएगा, कम हो जाएगा या सेम रहेगा? क्या लगता है स्टूडेंट्स आपको, क्या लगता है हाइड्रोनियम आयंस का जो नंबर है वो पहले के कंपैरिजन में ज्यादा या कम या सेम रहेगा, क्या लगता है? देखो स्टूडेंट्स, ये जो हाइड्रोनियम आयंस थे वो तो HNO3 के मॉलिक्यूल से आ रहे थे ना, HNO3 के तो अभी भी उतने ही मॉलिक्यूल्स होंगे, हमने तो वाटर एडिशनल डाला है, HNO3 तो डाला नहीं है, तो HNO3 पहले जितना था अभी भी उतना ही HNO3 है इस सॉल्यूशन में, ठीक है, उसके उतने ही मॉलिक्यूल्स हैं, तो अभी भी उतने ही हाइड्रोनियम आयंस होंगे स्टूडेंट्स, तो अभी भी जो हाइड्रोनियम आयंस है उनका नंबर X ही होगा। तो स्टूडेंट्स नोट करने वाली बात यह है कि पहले X amount of hydronium ions इतने सॉल्यूशन में प्रेजेंट थे, थोड़े से सॉल्यूशन में प्रेजेंट थे, अब उतना ही अमाउंट का हाइड्रोनियम आयन, उतना ही हाइड्रोनियम आयंस इतने सॉल्यूशन में प्रेजेंट है, ज्यादा सॉल्यूशन में प्रेजेंट है, ठीक है। स्टूडेंट्स इसको हम इस तरीके से भी देख सकते हैं कि यहां पर अगर हम एक यूनिट वॉल्यूम लें सॉल्यूशन का, यूनिट वॉल्यूम, और उतना ही बड़ा वॉल्यूम हम यहां पर भी लें अगर यूनिट वॉल्यूम, दोनों पे बराबर अमाउंट का वॉल्यूम लिया है दोनों केस में, तो किस केस में इस छोटे से वॉल्यूम में ज्यादा हाइड्रोनियम आयंस होंगे या इस छोटे से वॉल्यूम में ज्यादा हाइड्रोनियम आयंस होंगे? क्या लगता है आपको स्टूडेंट्स? क्लियर सी बात है कि इस छोटे से वॉल्यूम में ज्यादा हाइड्रोनियम आयंस होंगे और इस छोटे से वॉल्यूम में कम हाइड्रोनियम आयंस होंगे। तो स्टूडेंट्स यहां पे हम लिख सकते हैं कि इस केस में concentration of hydronium ions is more, ठीक है, और इस केस में स्टूडेंट्स हम लिख सकते हैं concentration of hydronium ion is less. आपको बहुत अच्छे से बात समझ में आ गई होगी स्टूडेंट्स। तो this is an important point students कि जब हम किसी एसिड को कंसंट्रेटेड से डाइल्यूट बनाते हैं तो क्या होता है स्टूडेंट्स, उस सोल्यूशन में हाइड्रोनियम आयंस का जो कंसंट्रेशन होता है वो कम हो जाता है। हाइड्रोनियम आयन का जो कंसंट्रेशन होता है स्टूडेंट्स वो कम हो जाता है। This is important point, इसको हम लिख लेंगे। Concentrated of hydronium ion decreases, decreases on diluting the concentrated acid, ठीक है स्टूडेंट्स। और वही चीज बेस के साथ भी होती है स्टूडेंट्स, मुझे नहीं लगता कि ज्यादा मुझे समझाने की जरूरत है। अगर यहां पे हमारे पास कंसंट्रेटेड बेस होता कोई, जैसे कि NaOH, तो क्या होता, ठीक है, तो उस केस में हमारे पास ये हाइड्रोनियम आयन की जगह पे हाइड्रोक्साइड आयन होता है स्टूडेंट्स। फिर से हम इसमें वाटर मिलाते उसको डाइल्यूट बनाने के लिए, डाइल्यूट NaOH बनाने के लिए, तो क्या हाइड्रोक्साइड आयन का अमाउंट चेंज हो जाता? नहीं स्टूडेंट्स, हाइड्रोक्साइड आयन का अमाउंट वही रहता क्योंकि NaOH के उतने ही मॉलिक्यूल्स अभी भी हमारे पास है, हमने तो वाटर ऐड किया है। फिर से स्टूडेंट्स हम यहां पे छोटा सा वॉल्यूम लेते और यहां पर भी अगर छोटा सा वॉल्यूम लेते तो यहां पर हम देखते कि concentration of hydroxide ion, concentration of hydroxide ion is more, और यहां पे देखते हैं concentration of hydroxide ion is less, less, ठीक है। तो यहां पर स्टूडेंट्स हम लिख सकते हैं कि concentration of hydroxide ion decreases on Diluting the concentrated acid और डाइल्यूटिंग द कंसंट्रेटेड बेस, ठीक है स्टूडेंट्स। तो वेरी सिंपल सी बात है, बहुत सिंपल सी बात है कि, अ, कंसंट्रेटेड एसिड या बेस को जब हम डाइल्यूट करते हैं तो हाइड्रोनियम आयन, एसिड के केस में हाइड्रोनियम आयन और बेस के केस में हाइड्रोक्साइड आयन का कंसंट्रेशन जो है वो कम हो जाता है। अब स्टूडेंट दूसरी बात देखते हैं, हमने देखा कि कॉन्सेंट्रेटेड एसिड या बेस में जब हम वाटर मिलाते हैं तो डाइल्यूट एसिड या डाइल्यूट बेस बनता है स्टूडेंट्स। तो ये जो यहाँ पर फेनोमेना या जो भी चेंज हो रहा है स्टूडेंट्स वो एक्सोथर्मिक होता है। एक्सोथर्मिक, एक्सोथर्मिक मतलब स्टूडेंट्स कंसेंट्रेटेड एसिड में जब वाटर डालते हैं तो डाइल्यूट एसिड बनता है और साथ में बहुत सारी हीट प्रोड्यूस होती है। वैसे बेस के केस में भी बहुत सारी हीट प्रोड्यूस होती है students, this is a very important point. और स्टूडेंट्स कुछ सिंपल से एक्सपेरिमेंट्स करके आप केमिस्ट्री लैब में ये वेरीफाई भी कर सकते हो कि वाकई में हीट प्रोड्यूस होती है जब कंसेंट्रेटेड एसिड और बेस को डाइल्यूट करते हैं। जैसे क्या एक्सपेरिमेंट्स कर सकते हैं स्टूडेंट्स, मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि आप एक बीकर लो स्टूडेंट्स, ठीक है, इस बीकर में थोड़ा सा वाटर डालेंगे स्टूडेंट्स हम, और उसके बाद इस वाटर में मिक्स करेंगे few drops of concentrated acid, few drops of concentrated acid. कोई भी एसिड डाल सकते हैं, सपोज करो एच टू एस ओ फोर हमने ले लिया, ठीक है, H C L, H N O three ये भी ले सकते थे स्टूडेंट्स। तो हम क्या कर रहे हैं स्टूडेंट्स, देखो कंसेंट्रेटेड एसिड है हमारे पास, उसको बहुत सारे वाटर मिला रहे हैं तो डाइल्यूट ही कर रहे हैं ना स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स जब आप ऐसा करोगे तो उसके बाद आप बीकर को जब टच करोगे तो you will see कि बीकर जो है वो हॉट हो जाएगा, गर्म हो गया होगा स्टूडेंट्स। तो वो गर्म कैसे हो गया स्टूडेंट्स, क्योंकि यहाँ पे हीट प्रोड्यूस हुई, जैसा कि हम बात कर रहे थे स्टूडेंट्स। ये एक्सपेरिमेंट करते टाइम स्टूडेंट्स आपको ध्यान रखना है कि आपको फ्यू ड्रॉप्स ही डालने हैं कंसेंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर को। आप अगर ज्यादा एच टू एस ओ फोर डाल दोगे स्टूडेंट्स तो यहाँ पे कोई एक्सीडेंट भी हो सकता है। ऐसा क्यों, वो हम देखेंगे थोड़ी बाद में। तो आप वैसा बिल्कुल भी नहीं करोगे स्टूडेंट्स। बेस के लिए भी ये एक्सपेरिमेंट करके आप देख सकते हो बिल्कुल उसी तरीके से स्टूडेंट्स। फिर से बीकर में हमने वाटर डाला और इसमें क्या डालेंगे स्टूडेंट्स, फ्यू ड्रॉप्स ऑफ, बताएँ आप, few drops of concentrated base, जैसे कि सपोज करो एनओएच हमने डाल दिया स्टूडेंट्स, ठीक है। तो फिर से उस, अ, कंसेंट्रेटेड एनओएच को हम डाइल्यूट कर रहे हैं। फिर से आप बीकर को जब टच करके देखोगे स्टूडेंट्स तो वो हॉट हो गया होगा, ठीक है। यहां पर एक काम और भी आप कर सकते थे, इस इमेज को आप देखें students, this is actually NaOH pellet. Students मैंने आपको पहले बताया था कि एनएओएच जो होता है वो रूम टेम्परेचर पे सॉलिड फॉर्म में पाया जाता है। तो आप देखें ये सॉलिड फॉर्म है एनएओएच का, उसको जनरली या कई बार एनएओएच पैलेट भी बोलते हैं। ये एनएओएच जो है वो वाटर में डिसॉल्व हो जाता है और फिर हाइड्रोक्साइड आयन देता है, ये सब हमने पढ़ा है स्टूडेंट्स। तो आप ऐसा भी कर सकते हो कि थोड़ा सा एनएओएच पैलेट लेके आप वाटर में डिसॉल्व कर दो, तब भी आप स्टूडेंट्स बीकर को जब टच करोगे तो वो आपको हॉट लगेगा स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स इन सारे एक्सपेरिमेंट से बहुत इजीली प्रूव होता है कि जब कंसेंट्रेटेड एसिड या बेस को डाइल्यूट बनाते हैं तो हीट प्रोड्यूस होती है स्टूडेंट्स, राइट।
स्टूडेंट्स, ये थर्ड पॉइंट जो हम देखने वाले हैं that is very important for safety in laboratory. देखो स्टूडेंट्स, कंसंट्रेटेड एसिड को डाइल्यूट बनाने के लिए हम दो तरीके यूज कर सकते हैं। एक तो हमने बीकर में कंसंट्रेटेड एसिड लिया और ऊपर से हम वाटर डाल रहे हैं, ठीक है। दूसरा मेथड हो सकता है कि हमने बीकर में वाटर लिया, देखो पहले का रिवर्स किया, बीकर में वाटर लिया और उसमें धीरे धीरे करके कॉन्सेंट्रेटेड एसिड डाल रहे हैं स्टूडेंट्स। देखा जाए तो दोनों ही केस में एसिड के साथ वाटर मिलाया जा रहा है, एसिड के साथ वाटर मिलाया जा रहा है, तो कंसंट्रेटेड एसिड जो है वो डाइल्यूट होगा। तो आपको लग सकता है स्टूडेंट कि दोनों तो एक ही बात है, हम कोई भी काम कर सकते हैं दोनों में से, बट ऐसा नहीं है स्टूडेंट्स। आप कभी भी अगर डाइल्यूट कर रहे हैं एसिड को तो आप ये वाला काम करेंगे स्टूडेंट्स, ये वाला काम जो है आप बिल्कुल भी नहीं करेंगे। This is very dangerous, इससे आपको बहुत हार्म पहुँच सकता है स्टूडेंट्स। कैसे? देखो स्टूडेंट्स, हमने देखा है ना कि जब कंसंट्रेटेड एसिड डाइल्यूट एसिड में कन्वर्ट होता है तो बहुत सारी हीट रिलीज होती है। ये जो हीट रिलीज हो रही है ना यहाँ पे, वही प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है। देखो स्टूडेंट्स क्या होता है, यहाँ पर, यहाँ पे हम थोड़ा थोड़ा करके वाटर डाल रहे हैं और यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके हम एसिड डाल रहे हैं। तो दोनों ही केस में डाइल्यूशन का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो रहा है और हीट प्रोड्यूस हो रही है। लेकिन स्टूडेंट्स इस केस में जब हम वाटर डाल रहे हैं तो इस केस में सडनली बहुत सारी हीट प्रोड्यूस होती है, sudden release of heat, sudden release of heat. और इस केस में students gradual release of heat, gradual release of heat, heat जो है वो ग्रेजुअली रिलीज होती है। उसका कारण यह होता है स्टूडेंट्स कि यहाँ पर एसिड तो बहुत थोड़ा सा ही डाला है ना हमने, और यहाँ पे एसिड बहुत ज्यादा है, तो एसिड के ज्यादा होने से यहाँ पे हीट जो है बहुत सडनली रिलीज होती है और इसमें ग्रेजुअली रिलीज होती है। तो यहीं पे आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स की एक खतरे की बात है कि हीट अगर सडनली रिलीज हो रही है तो that is not a good thing. अब उस पे और दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है स्टूडेंट्स कि यहाँ पर जो भी हीट रिलीज होती है उसको एब्जॉर्ब करने के लिए large amount of water available है। यहाँ पे आप देख सकते हो कितना सारा वाटर है, वो इस हीट को एब्जॉर्ब कर लेगा। धीरे धीरे हीट रिलीज हो रही है और बहुत सारा वाटर भी है यहाँ पे, तो ये जो वाटर है वो उस हीट को धीरे धीरे एब्जॉर्ब कर लेगा और अपना टेम्परेचर बढ़ा लेगा और कुछ नहीं होगा यहाँ पे। यहाँ पे जो धीरे धीरे हीट रिलीज।